अगर आप इस 32 क्वेश्चन को तैयार करें तो आपका बोर्ड में 90 प्लस आना निश्चित है। सब चीज इसमें से फंसेगा, इसमें से आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी फंसेगा, लॉन्ग क्वेश्चन भी फंसेगा और MCQs भी तैयार हो जाएगा अगर इस चीज को अच्छे तरीके से तैयार करते हैं तो। और साथ ही साथ अगर आप इनकी तैयारी करना चाहते हैं इन क्वेश्चन का, इन क्वेश्चन के आंसर जानना चाहते हैं तो आप चैनल पर तो पढ़ाई करते रहें, साथ ही साथ Gyan आश्रम ऐप को डाउनलोड करके 450 वाला कोर्स ले लें, जो दिखेगा आपको वहां पर चौदह सौ निन्यानवे का, लेकिन उसमें एग्जाम फेयर कूपन कोड है उसको लगाएंगे तो आपको वो 450 मिल जाएगा।
Gyan आश्रम को सब्सक्राइब करें और सारी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएँ।
जय हिंद दोस्तों, Gyan आश्रम में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग जो है बीएसटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करें, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद इकोनॉमिक्स का भी आपको लोग को इंतजार रहेगा। ये सारी चीजें आप लोग को प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि बीएसटी और इकोनॉमिक्स इन लोगों का सिलेबस है बहुत ज्यादा विशाल, ठीक है, बात समझे, तो उन विशाल सिलेबस को जो है हमने दो भागों में बांट दिया, Part 1 और पार्ट 2 करके, और इसमें आपको जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया जाएगा। जैसे पिछले बार भी आया था, अकाउंट्स के सिलेबस थोड़े छोटे पड़ जाते हैं थ्योरी वाइज, क्योंकि उसमें न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बीएसटी है इसके काफी ढेर सारे सिलेबस हैं और इस बार क्योंकि पूरा आ रहा है, ठीक है, तो इसलिए आपको जो है सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो आपको दो भाग में जो है यहाँ पर बीएसटी के क्वेश्चन दिए जाएंगे। एक Part 1, Part 1 कहाँ तक होगा, तो जहां पर प्रबंध के आखिरी कार्य समाप्त होता है यानी नियंत्रण समाप्त होता है वहां तक, ठीक है। इस पूरे के पूरे Part 1 के जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको मात्र जो है ये सात आठ चैप्टर जितने भी, इसमें केवल और केवल बत्तीस क्वेश्चन आपको दिया जाएगा चुन करके। अगर आप इस बत्तीस क्वेश्चन को तैयार करते हैं तो आपका बोर्ड में 90 प्लस आना निश्चित है, निश्चित है, अगर आपने अच्छे तरीके से तैयार किया, बढ़िया तरीके से लिखा तो सब चीज इसमें से फंसेगा। इसमें से आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी फंसेगा, लॉन्ग क्वेश्चन भी फंसेगा और आपका MCQs भी तैयार हो जाएगा अगर इस चीज को अच्छे तरीके से तैयार करते हैं तो, ठीक है। तो सारे का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम बताने जा रहे हैं। तो इसके लिए आपको जो है इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले हम आपसे यही बोलना चाहेंगे, पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ जो बेल आइकन दिखता है उसको भी जो है ऑन कर लें, इन नोटिफिकेशन को उसको दबा करके, ताकि आपको जो है हर बार जब भी कोई वीडियो आए इसकी सूचना मिलती रहे और आप हमारी किसी भी किसी भी वीडियो को मिस ना करें। तो चलिए हम लोग जो है क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो देखिए यहां पर आपको जो भी क्वेश्चन मिलने वाला वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मिलने वाला है, क्योंकि हमारे इंग्लिश मीडियम के बच्चे जो है बहुत इंतजार करते हैं, क्योंकि उनको जो है क्लासेस कहीं पे मिलता नहीं, कम से कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम अपने चैनल पे दे रहे हैं। तो आप लोग जो है इंग्लिश वाले जो है फटाफट लिख लीजिएगा, देख करके ट्रांसलेट करके यहाँ पे लिख दिया जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है बीएसटी का, पहले चैप्टर से ही होगा, है क्या, प्रबंध से क्या आशय है, इसकी विशेषता एवं उद्देश्य बताइए। ये पहला क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम ये नहीं बोल रहे हैं कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट ये कम इंपॉर्टेंट, सब इंपॉर्टेंट है, सब लाइन बाय लाइन याद कीजिएगा। और इसके बाद अगर मौका मिलता है तो कुछ और पढ़िएगा, नहीं भी पढ़ेंगे तो हम गारंटी बता रहे हैं आपका नाइन्टी प्लस आना ही आना है, ठीक है। दूसरा हमारा क्वेश्चन है प्रबंध के कार्यों की व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है, अच्छा व्याख्या का मतलब संपूर्ण व्याख्या, जब भी हम व्याख्या की बात करेंगे तो उसमें सारी चीज होनी चाहिए, ठीक है। समन्वय से क्या है, तीसरा क्वेश्चन है, समन्वय से क्या है, समन्वय एवं सहयोग में अंतर बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट है अगर अंतर आता है तो, और बोर्ड एग्जाम में अंतर ज्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। पिछले बार नहीं आता, इस बार इस बार गारंटी है कि आना ही आना अंतर, पिछले बार कोई अंतर नहीं आता तो इस बार गारंटी आएगा। फिर इसके बाद क्या है, प्रबंध के स्तरों की व्याख्या कीजिए, तीन तरह के स्तर होते हैं, पूरा व्याख्या करना है। प्रबंध के सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं एवं महत्व बताइए, ठीक है, ये प्रबंध के सिद्धांत हो गए। हेनरी फ्योल के चौदह सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। अच्छा, हेनरी फ्योल या फिर एफ डब्ल्यू टेलर में से एक आता है और ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट हेनरी फ्योल है, पिछले बार भी आता है हेनरी फ्योल, इस बार भी आ सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, हाँ, लेकिन इस बार हेनरी फ्योल और एफ डब्ल्यू टेलर बराबर बराबर इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको दोनों याद करना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, वैज्ञानिक प्रबंध के तकनीकों एवं जो है सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए।
सिद्धांत भी और तकनीक भी सारा, ठीक है। फिर व्यावसायिक वातावरण से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं एवं आयामों की व्याख्या कीजिए, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद हमारा है नई आर्थिक नीति क्या है, व्यवसाय एवं उद्योग पर इसके प्रभाव बताइए। वेरी शॉर्ट, मतलब शॉर्ट क्वेश्चन में आता है तो ये भी आपका आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या है, नियोजन से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं एवं सीमाएं बताइए, ये हमारा हो गया दसवां क्वेश्चन। फिर इसके बाद क्या है, नियोजन की प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं, एक अलग क्वेश्चन है, ये दसवां हो गया। फिर ग्यारहवां क्वेश्चन है, स्थायी उपयोगी योजना एवं एकल उपयोगी योजनाओं में अंतर बताइए, ठीक है। स्थायी उपयोगी योजना एवं एकल उपयोगी योजना, दो तरह की योजना होता है ना, एक बार जो है स्थायी वाला यानी एक बार लग गया तो बार बार होता है, मतलब परमानेंटली लगा रहता है, और एकल वाला क्या होता है, एक बार बस थोड़े समय के लिए आता है लगा, उसके बाद फिर नया तरीके से बनता है, ठीक है। तो इनमें अंतर बताइए, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया गया है, आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। जो बच्चे ऐप पे पढ़े होंगे उनको सारी चीजें बताया, और जो बच्चे अभी नहीं पढ़े भाई डिस्काउंट पे चल रहा है चार सौ पचास में ले लें, अब कब लेंगे आप लोग, चौदह सौ निन्यानवे का कोर्स केवल चार सौ पचास में आ गया, सारी चीज उसमें है, नोट्स वगैरह सब चीज है, तो जाएं जल्दी जल्दी इसको परचेस करना है। फिर इसके बाद क्या है हमारा, योजनाओं का वर्गीकरण समझाइए, ठीक है, ये हो गया। फिर संगठन से आप क्या समझते हैं, संगठन की प्रक्रिया एवं महत्व बताएं। फिर इसके बाद है हमारा चौदहवां क्वेश्चन, संगठन ढांचा को जो है संगठनात्मक ढांचा को विस्तार से समझाइए, ठीक है, बहुत बढ़िया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी देखिएगा। फिर इसके बाद क्या है, संगठन के वर्गीकरण को विस्तार से समझाइए, या तो संगठनात्मक ढांचा या तो संगठन के वर्गीकरण, इन दोनों में से एक आता ही आता है, और मैक्सिमम चांस है कि इस बार संगठन के वर्गीकरण आएंगे, लेकिन संगठनात्मक ढांचा भी पढ़ लीजिएगा, उन दोनों में ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद क्या है, भारार्पण से आप क्या समझते हैं, इसके महत्व बताइए, ठीक है। प्रभावपूर्ण और कुशलता, ठीक है, अब कुछ अंतर है जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, उनको एक साथ हम बता रहे हैं, ये सत्रहवां क्वेश्चन में है। प्रभावपूर्ण और कुशलता कॉमा अधिकार, उत्तरदायित्व एवं जवाबदेही कॉमा, ये तीनों में अंतर, ठीक है। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण, इन जो हमने यहाँ पे तीनों बताया, प्रभावपूर्ण एवं कुशलता, अधिकार, उत्तरदायित्व एवं जवाबदेही और केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण, इन तीनों में आपको अंतर याद कर लेने हैं, ये भी आएगा, इन तीनों में से जो है ज्यादातर चांस है कि शायद दो आ जाए, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या है, नियुक्तिकरण से क्या आशय है, इसकी प्रक्रिया एवं महत्व बताइए। भर्ती से आप क्या समझते हैं, भर्ती के स्रोतों की व्याख्या कीजिए, समझे बात। <clears throat> चयन से क्या आशय है, चयन की प्रक्रिया एवं महत्व बताइए। भर्ती और चयन में ज्यादा इंपॉर्टेंट चयन है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप भर्ती को फिर छोड़ देंगे, भाई चयन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपका भर्ती जो है अगर आता है तो अगर उसके स्रोत आते हैं तो वो लॉन्ग में आएगा, और अगर चयन आता है तो वो शॉर्ट में आएगा, तो आप जो है दोनों को याद कर लीजिएगा। फिर प्रशिक्षण से क्या आशय है, प्रशिक्षण की विधियों को विस्तार से बताइए, सबसे कम इंपॉर्टेंट यही है, लेकिन ये भी आ सकता है, लेकिन इसको रखा गया, ठीक है, इन तीनों में जो है सबसे कम इंपॉर्टेंट। फिर इसके बाद क्या है, निर्देशन किसे क्या आशय है, इसकी विशेषताएं बताइए, इसको पढ़ लेना है, ये बाईसवां क्वेश्चन है। मास्लो की आवश्यकता प्राथमिकता संबंधी विचारधारा बताइए, मोटिवेशन का एक विचारधारा है, इसको ध्यान से रखिएगा, ये आने का बहुत ज्यादा चांसेस है, 80 टू 90% चांसेस, इसको याद कर लीजिएगा। अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं, वित्तीय तथा अवित्तीय अभिप्रेरणाओं को विस्तार से समझाइए, तो ये आप लोग को पढ़ लेना है, ये चौबीसवां हो गया। नेतृत्व से आप क्या समझते हैं, एक अच्छे नेता के गुण बताइए, पच्चीसवां क्वेश्चन। नेतृत्व की विशेषताएं और नेतृत्व शैलियों की व्याख्या कीजिए, खासकर नेतृत्व शैलियां, अगर ये जो है आपका एक नंबर में भी पूछ सकता है, हाँ एमसीक्यू में भी, दो नंबर में भी पूछ सकता है, ठीक है, और साथ ही साथ आपका जो है छह नंबर मतलब पांच नंबर में भी पूछ सकता है। तो इस तरह से मतलब एमसीक्यूज में या तो वेरी शॉर्ट में या तो शॉर्ट में, इन तीनों में पूछ सकता है, इसलिए इसको बढ़िया से पढ़िएगा। शैलियां जो है आता ही आता है, हर साल आता है, ओपन क्वेश्चन है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, संप्रेषण से क्या आशय है, संप्रेषण की बाधाओं को जो है आपको बाधाओं की व्याख्या करना और बाधाओं को कैसे दूर किया जाए इसके बारे में, ठीक है, इसका जो है उपाय बताना है। तो कुल मिला के ये एकदम लॉन्ग क्वेश्चन है, तो इसको जो है बढ़िया से देखेंगे। ये हो गया सत्ताईसवां। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, संप्रेषण के प्रकारों की व्याख्या कीजिए, औपचारिक और अनौपचारिक दोनों इसकी व्याख्या करना, ये अट्ठाईसवां क्वेश्चन है। उनतीसवां है, संप्रेषण की प्रक्रिया बताइए, स्टेप बाय स्टेप जो है टोटल प्रक्रिया बताना है, और इसी प्रक्रिया को जब आप पढ़ेंगे तो इसमें संप्रेषण के तत्व भी तैयार हो जाते हैं, तो वही बात है, तो इसको देख लीजिएगा। नियंत्रण से क्या आशय है, नियंत्रण की विशेषताएं एवं सीमाएं बताएं, ये हो गया जो है तीसवां क्वेश्चन, ठीक है। और इसके बाद जो है हमारा नियंत्रण की प्रक्रियाएं बताइए, ये हो गया इकतीसवां क्वेश्चन। और सबसे लास्ट क्वेश्चन है, बजटरी नियंत्रण से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं, उद्देश्यों एवं लाभों को बताइए, ये हमारा जो है बत्तीसवां क्वेश्चन है। तो कुल मिला के ये हमारे टोटल जो है बत्तीस क्वेश्चन है आपका पार्ट वन में। इसी तरह पार्ट टू में आएगा और इतने क्वेश्चन नहीं आएंगे क्योंकि पार्ट टू है बहुत ही छोटा, ठीक है। तो पार्ट टू में होने वाले क्वेश्चन की संख्या बहुत ही कम, बात समझे, बहुत ही कम होने वाले हैं। तो इसमें आपको जो है नेक्स्ट पार्ट में हमको जहां तक लगता है कि मैक्सिमम जाएगा तो बारह से तेरह क्वेश्चन जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको टोटल बीएसटी में जो है मैक्सिमम जाएगा तो पैंतालीस क्वेश्चन तक जाने वाला है या चौवालीस क्वेश्चन तक जाने वाले हैं। इतने में बीएसटी के सारे इंपॉर्टेंट जो है पूरे चैप्टर से और पूरे सौ नंबर के, सारे सौ नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएंगे। और अगर आपने तैयार करें तो गारंटी है कि पूरा पेपर में हूबहू आने वाला है, यही सारे क्वेश्चन से ही पेपर बनेंगे। आपका सौ में से सौ की तैयारी होगा, आप लिखेंगे तो नब्बे प्लस आ ही जाएगा अगर बढ़िया से पढ़ के याद करके लिखते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ बात को समाप्त करेंगे। अगर आप नए आए हैं तो हम फिर से बोल रहे हैं, नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे के भी इंपॉर्टेंट आपको मिलते रहें। साथ ही साथ अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए जिनका भी आप भला चाहते हैं ताकि उनको भी इंपॉर्टेंट मिल जाए। और साथ ही साथ अगर आप इनकी तैयारी करना चाहते हैं इन क्वेश्चन का, इन क्वेश्चन के आंसर जानना चाहते हैं तो आप चैनल पर तो पढ़ाई करते रहें, साथ ही साथ Gyan आश्रम ऐप को डाउनलोड करके चार सौ पचास वाला कोर्स ले लें, जो दिखेगा आपको वहां पर चौदह सौ निन्यानवे का, लेकिन उसमें एग्जाम फेयर कूपन कोड है उसको लगाएंगे तो आपको वो चार सौ पचास मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय, जय हिंद।